तो आज की इस वीडियो में दोस्तों हम दो स्मार्टफोन को कंपेयर करने वाले हैं, Poco X6 5G versus iQOO 5G, जो कि 20,000 के नीचे आपको देखने को मिल जाते हैं। तो दोनों में से कौन सा फोन बेटर होगा in terms of display, gaming, camera, हर एक चीज को हमने टेस्ट किया है और आपके साथ शेयर करेंगे Tech Guide Style में, जो कि यहाँ पर से आप देख सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखना और थोड़ा सा सपोर्ट बनाए रखना भाई वीडियो को लाइक करके। और यहाँ पर सबसे पहले बॉक्स की बात करेंगे तो स्टार्ट करते हैं iQOO के साथ। तो यहाँ पर ना आपको सब कुछ देखने को मिलता है, जैसे आप देख सकते हैं कि एक केस दिया गया है, type A to type C का केबल भी मिल जाता है और एक 44 वाट का एडाप्टर भी इन्होंने दिया है। लेकिन अगर हम बात करते हैं पोको के बारे में तो यहाँ पर से आपको ना थोड़ी चीज़ें बेटर दी गई है, लाइक 67 वाट का एडाप्टर आपको दिया गया है, तो फ़ोन थोड़ा जल्दी चार्ज हो जाएगा। साथ ही साथ ये तो ठीक है, type A to type C का केबल मिलेगा, लेकिन ये जो केस है ये पीला नहीं होगा अगर आप इससे कंपेयर करते हैं। तो यहाँ पर ये चीज़ें थोड़ी मुझे बेटर लगी, बट स्टिल अच्छी बात यह है कि आज के डेट में कंपनी जो चीज़ें हटा रही है वो दोनों फ़ोन्स के अंदर आपको देखने को मिलता है। तो इनिशियल पैसे आपके बर्बाद नहीं होंगे, या ये कह लो कि खर्च नहीं होंगे, सिंपली फ़ोन खरीदो और यूज़ करना स्टार्ट कर सकते हो। अच्छी बात यह भी है ना कि दोनों ही फ़ोन में आपको यहाँ पर से प्री अप्लाइड स्क्रीन गार्ड यानी कि स्क्रैच गार्ड लगा करके दिया है कंपनी वालों ने, तो इनिशियल स्क्रैचेस से दोनों फ़ोन बच जाएगा। अब डिज़ाइन की थोड़ी सी हम और बात कर लेते हैं, तो आप देख सकते हैं भाई जो पोको का ये कलर है वो बहुत ज़्यादा सुंदर लग रहा है और इसे आपको ना खरीदना चाहिए अगर आपने मन बनाया है। वैसे और भी कलर्स आपको मिलेंगे तो वो भी आप चाहो तो देख सकते हैं। आईकू में भी एक और कलर है, but I think this is a good again अगर आपको सटल डिज़ाइन पसंद है। खैर अगर बात करते हैं थिकनेस वाइज, तो यहाँ पर ना जो आपको आईकू का फ़ोन है वो थोड़ा और ज़्यादा पतला है, जो कि आप देख सकते हैं। और दोनों के वेट बैलेंस अगर मैं देखूँ ना तो बहुत ज़्यादा सिमिलर है। 5000 एम एच की बैटरी है दोनों की और पकड़ने में ना काफ़ी अच्छा लग रहा है। बट फिर भी आपके सहूलियत के लिए ना यहाँ पर से हम टेस्ट कर लेते हैं कि दोनों का वेट सेगमेंट कहाँ पर निकल के आता है। तो पहले हम आईकू को टेस्ट कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर आईकू को हमने रखा 190 ग्राम के अप्रॉक्स निकल के आया है। और अगर हम पोको की बात करते हैं तो 182 ग्राम निकल के आ रहा है, यानी कि ये फ़ोन एक्चुअल में ना बहुत ज़्यादा हल्का भी लगता है और पकड़ने में भी ना बहुत ज़्यादा शानदार लगता है। तो इन हैंड फील वैसे तो दोनों ही फ़ोन की काफ़ी अच्छी है। आपको जो केस दिया गया है उसको आप लगा करके यूज़ कर सकते हैं विदाउट एनी इशू। इसके अलावा अगर हम ना एक दो चीज़ और के बारे में बताएं तो देखो यहाँ पर से आपको वॉल्यूम अप एंड डाउन के की और पावर ऑन ऑफ का की तो मिल ही जाएगा। नीचे की तरफ से अगर आप देखोगे तो यहाँ पर से आपको मिलेगा स्पीकर के वेंट्स, टाइप सी का पोर्ट और यहाँ पर से हाइब्रिड स्लॉट दिया गया है। अगर हम आईकू की बात करते हैं और पोको की बात करते हैं तो आपको डुअल नैनो सिम कार्ड लगाने का ऑप्शन मिलेगा। एसडी कार्ड आप लगा करके एक्सपैंड नहीं कर पाओगे। लेकिन अच्छी बात यह है कि 128 नहीं टू फिफ्टी सिक्स जीबी का बेस मॉडल आपको यहाँ पर मिल जाएगा पोको के अंदर। यहीं पर से दोस्तों अगर लेफ्ट की बात करते हैं तो ये क्लीन है। एंड ऊपर के तरफ से अगर मैं आपको दिखाऊँ ना तो यहाँ पर चीज़ें थोड़ी इंटरेस्टिंग है पोको के अंदर, क्योंकि आप देख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव एम जैक आपको दिया गया है। इसके अलावा जो सेकेंडरी स्पीकर है वो यहाँ पर से अलग से दिया गया है और साथ ही साथ आईआर सेंसर भी दिया गया है। अगर हम बात करते हैं वीवो के बारे में तो जो यहाँ पर से आपको सेकेंडरी स्पीकर मिलेगा वो इसके ईयर पीस में लगा करके दिया गया है। वैसे नॉइस कैंसिलेशन यहाँ पर भी आपको मिलेगा और इसमें भी आपको दिया गया है। तो कुछ चीज़ें यहाँ पर डेफिनेटली बेटर निकल के आ जाएगी, like IR sensor and three point five M jack, gaming ये सब करने में बहुत हेल्प होता है।
और इनफैक्ट यहाँ पर डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है, वो तो हम आपको थोड़ी देर में दिखाएंगे। और अगर कैमरा सेटअप्स की बात करते हैं तो पोको के अंदर ट्रिपल कैमरा का सेटअप है, आईकू के अंदर डुअल कैमरा का सेटअप दिया गया है। वाइड लेंस आपको पोको के अंदर देखने को मिलेगा। और फ्रंट की जहां तक रही बात तो 16 मेगापिक्सल का आपको सेल्फी शूटर मिल जाता है। एंड चिन एंड बेजल्स आप यहाँ पर से देख सकते हैं। पोको के जो आपको बेजल्स और जो चिन है वो बहुत ज्यादा मिनिमलिस्टिक देखने को मिलते हैं अगर आप इसे आईकू से कंपेयर करते हैं तो। तो डिस्प्ले के स्पेसिफिकेशन वैसे यहाँ पर से आप देख सकते हैं, बट फिर भी मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। ये जो आपको आईकू का फोन मिलता है ये फुल एच डी एमोलेड डिस्प्ले के साथ आता है, 8 बिट का पैनल है। लेकिन यहीं पर से अगर आप पोको को देखते हैं तो 1.5 के रेजोल्यूशन का डिस्प्ले मिलता है, जहां पर 12 बिट का पैनल यूज किया गया और ये डॉल्बी विजन को भी सपोर्ट करता है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी वाइज अगर आप देखते हैं, ऑनेस्टली अगर मैं आपको अपने आंखों से जो देख रहा हूं उसके हिसाब से भी बताऊं तो यहां पर से पोको डेफिनेटली विनर निकल के आ जाएगा। और दोनों फोन में यहां पर से आपको 120 हर्ट्ज का हायर रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। दोनों में आपको 1800 निट्स का पीक ब्राइटनेस दिया गया है। लेकिन मैं एक चीज नोटिस कर रहा था कि पोको का फोन थोड़ा सा ज्यादा ब्राइटर लग रहा था, बट ये बहुत स्लाइट सा मार्जिन है, दोनों की विजिबिलिटी काफी अच्छी निकल के आती है। और यहीं पर से दोस्तों अगर हम स्पीकर्स की बात करते हैं तो मैं आपको ना पहले आउटपुट सुनाता हूं। तो दोनों को मैंने आपको 100% वॉल्यूम पे ही रख करके सुनाया था, तो आपको आइडिया मिल गया होगा कि किसका जो ऑडियो का आउटपुट है वो बेटर है। बट ऑनेस्टली अगर मैं आपको बताऊं तो इस मामले में अगेन पोको थोड़ा सा एज ले लेगा, क्योंकि यहाँ पर से आपको डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट मिलता है, इसका स्पीकर लाउड भी है। ऑल्दो यहाँ पर से 200% तक आप वॉल्यूम को इंक्रीज कर सकते हैं, जैसे मैं आपको यहाँ पर से दिखा देता हूँ 150 हुआ, ये 200 हुआ, तो 100% में मैंने आपको नॉर्मली दिखाया तो लाउड तो हो जाएगा, बट जो डिटेलिंग एंड क्लैरिटी है वो यहाँ पर बेटर निकल के आती है। तो ऑनेस्टली मैं इतना बोल सकता हूँ कि अगर मल्टीमीडिया कंजम्पशन के हिसाब से अगर आप कोई फोन खरीदना चाहते हैं तो इस मामले में डिस्प्ले एंड जो स्पीकर की क्वालिटी है उस मामले में पोको एज जरूर ले लेगा। खैर अब जो नेक्स्ट चीज आपको मैं बताने वाला हूं वो है परफॉर्मेंस, प्रोसेसर, गेमिंग वाइज कौन सा फोन बेटर निकल के आता है। पहले आप एंटूटू स्कोर देखो और इससे भी आपको आइडिया लग रहा होगा कि आईकू यहाँ पर से ना थोड़ा सा ज्यादा स्कोर निकाल करके दे पा रहा है। यहाँ पर आपको डायमेंसिटी 7200 का प्रोसेसर मिलता है आईकू के अंदर। और अगर पोको की बात करते हैं तो स्नैपड्रैगन 7s जेन 2 प्रोसेसर आपको मिलता है। इसके साथ साथ दोस्तों अगर हम यहाँ पर से रीड एंड राइट स्पीड की बात करते हैं तो आप देख सकते हैं दोनों सिमिलर रिजल्ट निकाल करके देते हैं। UFS 2.2 का स्टोरेज टाइप आपको दोनों में मिलता है और L P D D R four X RAM तो आपको दोनों ही फोन में देखने को मिल ही जाता है, तो इन मामलों में दिक्कत नहीं है। अब देखो प्रॉब्लम कहां पर आएगा या कौन सा गेमिंग वाइज बेटर है, तो इसके लिए दोस्तों हमने गेमिंग भी टेस्ट करके देखा है। 60 एफ पी एस का ऑप्शन आपको यहाँ पर आईकू में आराम से मिल जाएगा और यहाँ पर जो गेम प्ले है वो ज्यादा स्मूथर है अगर आप इसे पोको से कंपेयर करते हैं डायरेक्ट लेवल पे। वैसे यहाँ पर भी गेम प्ले अच्छा है नो डाउट, बट स्टिल अगर आपको केवल 3.5 एम जैक का ये जो चाहिए था ऑप्शन और अगर आप कैजुअल गेम करना पसंद करते हैं तो फिर ये ऑप्शन अच्छा रहेगा। बट अगर आपको ना और बेटर गेमिंग का एक्सपीरियंस लेना है अगर 3.5 पॉइंट mm जैक नहीं भी रहेगा चलेगा, बट आप गेमिंग ज़्यादा करते हैं तो आईकू ज़्यादा सेंस बनाता है। अब एक और टेस्टिंग हम करके दिखा देते हैं आपको कि सारे ऐप्स को मैंने यहाँ पर से ना क्लोज कर दिया। अब चलो देखते हैं कि किसका जल्दी जल्दी ओपन होता है। तो यहाँ पर क्रोम को ओपन किया हमने, आप देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक सिमिलरली दोनों ओपन कर पाए थे। एक बार हम रिफ्रेश करके भी चेक कर लेते हैं, आप देख सकते हैं दोनों काफ़ी जल्दी ही ओपन करते हैं। खैर यहाँ पर से हम गैलरी को ओपन करते हैं दोनों का, तो यहाँ पर ये जल्दी ओपन करके लाया था जो कि आपने देख लिया होगा। कैमरा ऐप्स को ओपन करके देखते हैं तो आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले स्क्रीन आया था, इतना तो मैं देख सकता था। और अभी भी आप एक चीज़ नोटिस कर सकते हो भाई कि ये जो कलर है ना काइंड ऑफ रेड है, बट थोड़ा सा ऑरेंज साइड में भी जा रहा है। तो यहाँ पर ना ये कलर सही से निकाल के दे रहा है, ये ना बहुत ज़्यादा रेड दिखा रहा है जो कि आप देख सकते हो। यहाँ पर से अगर मैं आपको दिखाऊं तो आपको आइडिया लग रहा होगा। खैर इसके बारे में ना कैमरा सेक्शन में हम और अच्छे से आपको बताएंगे। नेक्स्ट अगर प्ले स्टोर को ओपन करके आपको दिखाएं तो यहाँ पर ना पहले ये चीज़ लोड हुआ था। इसके अलावा दोस्तों चलो हम कुछ और भी ऐप्स को ओपन करके देखते हैं। लाइक यूट्यूब को अगर हम ओपन करके देखते हैं तो दोनों काफ़ी ज़्यादा सिमिलर निकल के आए थे। यहाँ पर शायद ये पहले ओपन किया था, बाकी आपने तो अच्छे से जज कर ही लिया होगा। इसके अलावा इनके खुद के सेटिंग ऐप्स की भी बात कर लेते हैं कि भाई कौन पहले ओपन करता है। तो देखो सेटिंग में मैंने क्लिक किया, ये पहले ओपन किया था। तो ऐसा नहीं है कि मतलब यहाँ पर आईकू में यहाँ पर प्रोसेसर अच्छा मिल रहा है तो ऐप ओपनिंग ये सब भी बहुत जल्दी, ऐसा नहीं है। मतलब दोनों के काफ़ी अच्छे रिजल्ट निकल के आए थे। एट जी बी रैम दोनों में मैं यूज़ कर रहा हूँ। हालांकि हाँ अब देखो पोको में टू फिफ्टी सिक्स जी बी का बेस मॉडल आता है तो वही मैंने बाई किया था, और आईकू का मैंने वन ट्वेंटी एट जी बी का मॉडल बाई किया था। और सारे फ़ोन यहाँ पर मैंने खुद बाई किया, ऐसा नहीं है कंपनी का प्रेशर है। तो यार इस बात को अप्रिशिएट करना और वीडियो को लाइक कर देना, और चैनल पर नए होंगे भाई सब्सक्राइब नहीं किया कर लेना, ताकि और भी आपको अच्छे अच्छे वीडियोस मिलते रहे। तो शॉर्ट एंड सिंपल मैं इतना बोलूंगा भाई कि अगर आप बहुत ज़्यादा गेमिंग करना चाहते हैं और गेमिंग ओरिएंटेड फ़ोन ही खरीदना था आपको, then I think iQOO is the best option to go with, क्योंकि यहाँ पर ना आपको दुनिया भर के ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, आप मॉन्स्टर मोड में भी जा सकते हैं, इसके साथ साथ और भी ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। और दोनों के सीपीयू थ्रॉटलिंग ग्राफ्स को भी मैं आपको दिखा देता हूँ। पोको का आप देख लो और ये है आईकू का रिजल्ट। आईकू ज्यादा ग्रीन है एज कंपेयर टू पोको के फोन से। अब नेक्स्ट और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है भाई कि कैमरा एक्सपीरियंस किसका बेटर निकल के आया था, तो हमने बहुत सारे सैंपल्स क्लिक किए थे जो कि आप देख सकते हैं। फ्रंट कैमरा से भी मैंने बहुत सारे पिक्चर्स क्लिक किए थे। वैसे स्पेसिफिकेशन तो आपको पता ही होगा कि आईकू का फोन में आपको 50 मेगापिक्सल का main camera Sony I M X eight eight two sensor के साथ मिलता है, पोको के अंदर 64 है और 8 मेगापिक्सल वाइड लेंस भी दिया गया है। यहाँ पर से आप दोनों पिक्चर्स को देखो साइड बाय साइड, आपको खुद आइडिया मिल जाएगा कि किसका रिजल्ट अच्छा निकल के आया था। बट फिर भी मैंने बहुत सारे पिक्चर्स क्लिक किए भाई, तो उसके हिसाब से मैं बस इतना बोलूंगा शॉर्ट एंड सिंपल वर्ड्स में कि यहाँ पर से आईकू की जो कंसिस्टेंसी एंड डिटेलिंग है वो थोड़ा बेटर निकल के आता है। ऑब्वियसली वीवो का साइंस रहता ही है आईकू के फोन में, तो यहाँ पर से ये चीज थोड़ा बेटर निकल के आता है। And similar goes with front camera, यहाँ पर से ऑल्दो डिटेल्स दोनों फोन के काफी अच्छे हैं, पोको में आपको फील्ड ऑफ व्यू बेटर देखने को मिल जाता है, बट स्टिल यहाँ पर से आईकू का मैंने नोटिस किया था भाई कि यहाँ पर से जो फेस के यहाँ पर डिटेल्स होते हैं वो थोड़े बेटर निकल के आते हैं। जहां तक रही बात दोस्तों वीडियोग्राफी मोड की, तो आप फ्रंट में 1080 60 एफपीएस पे शूट कर सकते हैं पोको के फोन में, और अगर आईकू की बात करते हैं तो 1080 30 एफपीएस तक का ऑप्शन मिलता है। बैक कैमरा से यहाँ पर आपको ना 60 एफपीएस तक के ऑप्शन मिल जाते हैं 1080 पे, और आपको यहाँ पर 4K का भी ऑप्शन दोनों ही फ़ोन में देखने को मिलता है अप टू 30 FPS तक का। चलो जो भी सैंपल हमने रिकॉर्ड किया था वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ।
ये है दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन के फ्रंट कैमरा का वीडियो सैंपल फुटेज। मैं देख पा रहा हूँ कि पोको में स्टेबलाइजेशन थोड़ी बेटर है और इस तरफ यहाँ पर से मेरे पीछे सनलाइट है, तो आपको अंदाज़ा मिल रहा होगा कि किस तरीके से बैकग्राउंड को ये मेंटेन करता है, डायनामिक रेंज कैसा है और आपको आईकू का फ़ोन कैसा लगा वो भी आप हमें बता सकते हैं। ऑडियो भी इन्हीं दोनों से रिकॉर्ड किया है मैंने। और ये है दोस्तों इन दोनों स्मार्टफोन के बैक कैमरा का वीडियो सैंपल फुटेज आप देख रहे हैं। नॉर्मली मैं चल करके रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ ताकि आपको स्टेबलाइजेशन का अंदाज़ा मिले और साथ ही साथ यहाँ पर से लाइट किस तरीके से बैलेंस हो रहा है आप देख सकते हैं। यहाँ पर से जो सूरज है वो किस तरीके से यहाँ पर मेंटेन कर पा रहा है दोनों ही फ़ोन में।
तो शॉर्ट एंड सिंपल में मैं इतना बोलना चाहूँगा कि आईकू के फ़ोन में मुझे पता है कि वाइड लेंस नहीं दिया गया है, बट इसका मेन कैमरा यार बहुत अच्छे से काम करता है। और अगर हम पोको की बात करते हैं तो वाइड लेंस दिया गया है, ये इसका एक एडेड बेनिफिट है, बट कलर की कंसिस्टेंसी यहाँ पर और बेटर हो सकती है। वैसे दोनों फ़ोन में यहाँ पर से आपको मिल जाता है इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर और आप देख सकते हैं दोनों काफ़ी अच्छे से इंप्लीमेंटेड है, नीचे की तरफ प्लेस्ड है। बट एक चीज़ मैं देख पा रहा हूँ कि पोको थोड़ा जल्दी ओपन कर रहा था, बट वो भी बहुत स्लाइट सा मार्जिन है, एक ही फ़ोन आपको खरीदना है भाई। और फ्रंट की बात करते हैं तो फेस अनलॉक दोनों ही फ़ोन में आपको दिया जाता है और यहाँ पर से आप देख सकते हैं दोनों के रिजल्ट आपके सामने मैं दिखा दे रहा हूँ। तो दोनों ही कल काफ़ी जल्दी काम कर जाते हैं, ओपन कर देते हैं दोनों फ़ोन को। वैसे अगर ऑपरेटिंग सिस्टम की बात करते हैं तो पोको आया तो था एंड्रॉइड 13 में, लेकिन अभी अपडेट होकर एंड्रॉइड 14 हो चुका है, जो कि आप देख सकते हैं दोस्तों दोनों फ़ोन में। और यहाँ पर से जो इनका ऑपरेटिंग सिस्टम है ना, जो लेयरिंग आपको मिलती है, हाइपर ओएस की लेयरिंग मिल जाएगी पोको के अंदर और फन टच ओएस आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर आईकू के अंदर। अब आप पूछोगे कि भाई किसमें ओएस अपडेट ज़्यादा मिलेंगे, तो देखो पोको वालों ने क्लेम किया था तीन साल का आपको ओएस अपडेट देंगे, तो एंड्रॉइड 13 से 14 में ये ऑलरेडी जा चुका है, 15 एंड 16 तक का अपडेट यहाँ पर मिलेगा। इसके अलावा अगर आप आईकू को खरीदते हैं तो 14 तो यहाँ पर आउट ऑफ द बॉक्स मिल रहा है, तो 15 एंड 16 तक ये भी जाएगा, तो इस मामले में दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पर से अब चीज़ें आपको मैं दिखाना चाहूँगा कि भाई जो ब्लोटवेयर है वो दोनों फ़ोन में ना भर भर के आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आप क्लियरली देख सकते हो दोस्तों। और यहाँ पर भी आप ये चीज़ नोटिस कर सकते हैं, कुछ ऐप्स तो ऑब्वियसली मैंने इंस्टॉल किए हैं, बट यहाँ पर आपको हॉट ऐप्स, हॉट गेम्स जैसे ऑप्शंस मिलेंगे। तो दोनों फ़ोन यहाँ पर से ऑब्वियसली चीज़ें तो काफ़ी कुछ लेकर के आ रहे हैं, बट एनोइंग नोटिफिकेशन, ब्लोटवेयर से आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा और आप थोड़े टेकी भी होंगे ना तो आप ये सारी चीज़ को अनइंस्टॉल कर सकते हैं। तो यही सारा चीज़ है दोनों के ऑपरेटिंग सिस्टम में। वैसे कस्टमाइजेशन भर भर के आपको मिलेंगे, स्प्लिट स्क्रीन हो गया, लॉक लगाना हो या चीज़ों को कस्टमाइज करना हो, हर एक चीज़ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, उन मामले में दिक्कत नहीं है। खैर नेक्स्ट अगर हम बात कर लेते हैं कि हैप्टिक्स किसका अच्छा है, तो देखो दोनों में ना आपको स्प्रिंगी वाला ही इफेक्ट देखने को मिलेगा, बट ये थोड़ा ज़्यादा मतलब ना टची फील हो रहा है, मैं इतना नोटिस कर रहा हूँ। लाइक यहाँ पर से मैं बैक स्पेस भी प्रेस कर रहा हूँ तो चीज़ें यहाँ पर ज़्यादा फीडबैक आ रही है, यहाँ पर मैं क्लिक कर रहा हूँ तो अभी नहीं फिलहाल आ रहा था। तो यहाँ पर इतना मैं बोलूँगा कि दोनों यहाँ पर प्राइस के अकॉर्डिंग ठीक है, बट यहाँ पर पोको में ना थोड़ा फीडबैक मुझे ज़्यादा अच्छा लगा। यहीं पर से दोस्तों नेटवर्क एंड कॉलिंग की बात कर लेते हैं तो दोनों फोन में आपको out of the box 5G देखने को मिल जाता है और दोनों के स्पीड काफ़ी अच्छे निकल के आए थे। और यहाँ पर आपको ना दोनों में आपको इनका खुद का डायलर देखने को मिलता है, तो आप चुपके से कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, सामने वाले को पता नहीं चलेगा।
बट ये जो प्रॉक्सिमिटी सेंसर है वो दोनों के डेडिकेटेड काम नहीं करते हैं। मोशन सेंसर वाइज इनके स्क्रीन लॉक और अनलॉक होते हैं कॉल के दौरान। इसके अलावा दोस्तों कुछ एक्स्ट्रास की बात कर लेते हैं तो सार वैल्यू आप देख सकते हैं दोनों फोन के आपको लिमिट में देखने को मिल जाते हैं। इसके साथ साथ यहाँ पर से दोनों फोन में आपको वाइड वन एल का सर्टिफिकेशन मिलेगा और एचडीआर कंटेंट भी आप कंज्यूम कर सकते हैं दोनों फोन के अंदर। साथ ही साथ सारे यूजफुल सेंसर्स आपको दोनों ही फोन में देखने को मिलते हैं। वैसे दोनों फोन में आपको एनएफसी का सपोर्ट तो नहीं दिया गया है और दोनों फोन में दोस्तों यहाँ पर से आप देख सकते हैं कि एनएफसी का सपोर्ट नहीं दिया गया है और दोनों फोन यहाँ पर से IP54 के वाटर एंड डस्ट रेजिस्टेंस के साथ आते हैं, तो थोड़े मोड़े पानी के छींटे बर्दाश्त कर लेंगे दोनों फोन। तो मैंने आपको दोनों फोन के रिगार्डिंग बहुत कुछ बता दिया। अब बात करते हैं मुद्दे की कि भाई कौन सा बेटर है, लेकिन पहले आप प्राइसिंग डिटेल्स यहाँ पर से देख लो। जो पोको का फोन है वो eight G B RAM two fifty six G B के साथ आपको बीस हज़ार के नीचे आराम से मिल जाएगा। यहाँ पर आईकू का जो बेस मॉडल है वो एट वन ट्वेंटी एट के साथ आता है, जो कि आपको एटीन थाउजेंड की कीमत में मिलता है विथ ऑल द ऑफर्स. तो इतनी सारी चीजों के बारे में जानने के बाद अब बात आती है कंक्लूजन की कि आफ्टर ऑल आपको कौन सा फोन खरीदना चाहिए। तो देखो भाई, पोको का जो फोन है ना वो आपको किन मामलों में बेटर रिजल्ट्स देता है। डिस्प्ले बहुत अच्छा है, मल्टीमीडिया एक्सपीरियंस इसके बहुत ज़्यादा अच्छे निकल के आते हैं, थ्री पॉइंट फाइव एम जैक है, यहाँ पर वाइड लेंस दिया गया है। साथ ही साथ इस फोन के साथ आपको 67 वाट का एडाप्टर भी बॉक्स के अंदर मिलेगा जो कि फोन को जल्दी चार्ज कर देगा। तो ये सारे इसके यूएसपी हो जाते हैं, बट कुछ कुछ कमियां भी हो जाती है, लाइक इसका जो कैमरा है कलर उतना ज़्यादा एक्यूरेट कैप्चर नहीं कर पाता है। साथ ही साथ यहाँ पर थोड़ी सी कैमरा की इंप्रूवमेंट की ज़रूरत है दोस्तों। और ये जो फ़ोन है ये बहुत ज़्यादा एकदम मतलब अगर आप गेमर हो ना उस हिसाब से तो नहीं है, मतलब कैजुअल गेमिंग आप आराम से निकाल सकते हो इस फ़ोन के अंदर। तो ये सारा पॉइंट्स है, प्रोज एंड कॉन्स मैंने आपको बता दिया। और अगर हम यहाँ पर बात कर लेते हैं आईकू के बारे में, तो देखो इस फोन में ना आपको परफॉर्मेंस टॉप नॉच देखने को मिल जाती है। कैमरा एक्सपीरियंस देखो यहाँ पर वाइड लेंस ये सब नहीं है, बट स्टिल जो मेन कैमरा भाई उसकी ऑप्टिमाइजेशन, कलर एक्यूरेसी ये सब सब कुछ मुझे काफ़ी अच्छा देखने को मिल गया था। तो वो सारे पॉइंट्स है इस फोन के अंदर। और वैसे दोनों में आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलती है, बैकअप ये सब तो दोनों फोन काफ़ी अच्छे निकाल करके दे देते हैं, इन मामलों में दिक्कत नहीं है। तो अब आपको बताना है कि आप अगर होते तो कौन सा फोन खरीदते हैं, क्योंकि मैंने हर एक यूज के scenario with pros and cons बता दिया है दोनों फोन के रिगार्डिंग। कमेंट करके बताओ, वीडियो अच्छा लगा है लाइक करना, और अगर आप बाय करना चाहते हैं कोई अनबॉक्स्ड यूनिट तो हमारे वेबसाइट नोट रिव्यू डॉट इन को भी विजिट कर लेना, कुछ कम प्राइस में आपको फोन्स मिल जाएंगे, अनबॉक्स रहेंगे, लेकिन आपको ऑनलाइन ट्रांजैक्शन करना होगा, तो इस चीज़ का ध्यान रखना। इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं, हमसे बात कर सकते हो, और चैनल पे नहीं होंगे सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना। तो चलो मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks a lot for watching.